फ्रेंड्स, आज के video में मैं आपको करी पत्ते या Meethi Neem के पौधे के बारे में बताऊंगी कि गमले या ग्रो बैग में अक्सर लगे हुए पौधों की पत्तियां जो निकलती हैं वो छोटी होती हैं, साथ में हल्के हरे रंग की भी होती हैं। जबकि वही पौधा अगर आपका ज़मीन में लगा है तो उसकी पत्तियां बड़ी होती हैं, साथ में गहरे हरे रंग की भी होती हैं। तो गमले या ग्रो बैग में किस पोषक तत्व की कमी हो जाती है जिसकी वजह से पौधे के साथ ऐसा हो जाता है, तो इस कमी को किस तरीके से हम किस Fertilizer के द्वारा दूर कर सकते हैं, आज के video में मैं आपको यही बताऊंगी। तो फिर चलिए देर ना करते हुए video की शुरुआत करती हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब channel पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। तो फ्रेंड्स, करी पत्ता या Meethi Neem एक ऐसा पौधा है जिसकी पत्तियां नमकीन, पोहा और कई अन्य व्यंजनों में स्वाद बढ़ाने के लिए यूज़ की जाती हैं। ये ज़मीन में लगने वाला पौधा है, लेकिन गमले या ग्रो बैग में भी बहुत आसानी से लग जाता है। लेकिन गमले या ग्रो बैग में जब इसको लगाया जाता है तो ये पौधा ज़मीन के पौधे की अपेक्षा काफ़ी छोटा रहता है। साथ में इसमें जो पत्तियां निकल कर आती हैं वो भी छोटी होती हैं और हल्के हरे रंग की होती हैं। तो फ्रेंड्स, ज़मीन में लगने वाले पौधे को जब हम गमले या ग्रो बैग में लगाते हैं, वो भी 10 से 12 इंच के गमले या ग्रो बैग में लगाते हैं, तो इस पौधे को वो सारे पोषक तत्व तो नहीं मिल पाते हैं जो कि ये पौधा मिट्टी से लेता है, और इसकी वजह से इसमें पौधे में पोषक तत्वों की काफ़ी कमी हो जाती है और उन पोषक तत्वों में आयरन और कैल्शियम की पौधे में कमी होने की वजह से जब इस पर नई पत्तियां आती हैं तो वो छोटी होती हैं तथा हल्के हरे रंग की होती हैं, क्योंकि आयरन की कमी की वजह से पौधे पर पत्तियां छोटी आती हैं, साथ में हल्का हरा रंग लेकर आती हैं। फ्रेंड्स, करी पत्ते के पौधे में हमेशा आयरन की कमी बनी रहती है, लेकिन ये पौधा चूँकि ज़मीन का पौधा है इसलिए ये मिट्टी से सारे पोषक तत्वों को लेता रहता है और उसमें इसकी आयरन की कमी पूरी होती रहती है, जिसकी वजह से इसके पत्ते हरे और बड़े रंग के रहते हैं। लेकिन जब उसी पौधे को हम गमले या ग्रो बैग में उठा के लगा देते हैं तो इसके पास सीमित मिट्टी होती है और उस मिट्टी में आयरन और कैल्शियम की कमी होती जाती है, साथ में नाइट्रोजन की भी कमी होने लगती है, जिसकी वजह से पौधे पर जो पत्तियां होती हैं या जो नई निकल रही होती हैं वो हल्के हरे रंग की और छोटे साइज लेकर आती हैं, क्योंकि आयरन की कमी से नई जो पत्तियां निकलती हैं वो छोटी पत्तियां होती हैं और उनका रंग भी आयरन की वजह से हल्का हरा होता है। तो चलिए अब जान लेते हैं कि करी पत्ते या Meethi Neem के पौधे को अगर गमले या ग्रो बैग में लगा हुआ है तो किस चीज़ का इस्तेमाल कर इनकी पत्तियों को हम बड़ा कर सकते हैं, साथ में इनकी पत्तियों का रंग भी गहरा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उसके लिए हमें छाछ या दही का करी पत्ते पर इस्तेमाल करना होगा, क्योंकि ये दोनों ही चीज़ जो हैं वो करी पत्ते के लिए रामबाण का काम करते हैं।
दही या छाछ में बहुत से मिनरल्स के अलावा न्यूट्रिशन भी पाए जाते हैं, जैसे कि nitrogen, phosphorus, calcium, protein, potassium के अलावा विटामिन बी फाइव और विटामिन बी टू। इसके अलावा जब इसका पौधे की मिट्टी में इस्तेमाल किया जाता है तो फ्रेंड्स पौधे की मिट्टी एसिडिक बन जाती है और एसिडिक मिट्टी में पौधे की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है, जिसकी वजह से गमले या ग्रो बैग में लगे हुए पौधों में खासकर करी के पत्ते पे जब इसका इस्तेमाल किया जाता है तो करी के पत्ते की ग्रोथ काफ़ी बढ़ जाती है। इसमें पाई जाने वाली नाइट्रोजन की वजह से पौधे की ग्रोथ अच्छी होती है, साथ में जो पत्तियाँ निकलती हैं वो हरे रंग की निकल के आती हैं और जो इसमें फास्फोरस पाया जाता है उसकी वजह से पौधे का रूट सिस्टम मजबूत होता है, जिसकी वजह से पौधे के ज़्यादा से ज़्यादा पोषक तत्व पत्तियों तक पहुँचते हैं और पत्तियों की साइज़ बड़ी होने लगती है। साथ में जो कैल्शियम पाया जाता है उसकी वजह से पौधे के डंठल काफ़ी मजबूत होते हैं, जिससे कि पत्तियाँ काफ़ी अच्छी तरीके से डेवलप होती हैं। चलिए अब जान लेते हैं कि किस तरीके से इसको बना के अपने पौधे की मिट्टी में इस्तेमाल करना है। तो फ्रेंड्स, उसके लिए आप एक लीटर पानी ले लें और उसमें दो चम्मच आप दही या फिर छाछ को मिलाकर अच्छी तरीके से एक से दो घंटे के लिए छोड़ दें और एक से दो घंटे के बाद में इसको अच्छी तरीके से सलूशन को मिला लें और मिलाने के बाद में इसको अपने गमले की मिट्टी में डाल दें। और इस तरीके से आप हफ्ते में इसका यूज़ एक बार कर सकते हैं और तीन से चार यूज़ के बाद आपको अपने पौधे पर काफ़ी असर नज़र आने लगेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी चाहते हैं कि हमारे करी पत्ते के पौधे पर पत्तियां बड़ी निकल के आएँ, साथ में गहरे हरे रंग की हों, तो उसके लिए आप लोग भी दही या छाछ का इस्तेमाल इस तरीके से कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज का video आप लोगों को पसंद आया होगा। फ्रेंड्स, पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और video पर पहली बार हैं तो मेरे channel को सब्सक्राइब करें। मेरा video देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।